Hey friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं आज मैंने बनाए हैं cheese balls, बट आज मैंने ये cheese balls बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाए हैं, यानी कि मैंने इसे विदाउट फ्राइंग बनाया है। और आप देख सकते हैं ये कितने डिलीशियस और कितने यम बने हैं। तो चलिए झटपट से रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे cheese balls बनाने के लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके अच्छे से पील करके और कद्दूकस करके तैयार कर लिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी वन फोर्थ cup processed cheese. यहाँ पे मैंने Mozzarella cheese और Processed cheese लिया है। Mozzarella cheese हम इससे स्टफ़ करेंगे और Processed cheese हम इसमें स्टफ़ आलू में डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने Processed cheese को कद्दूकस करके पहले से रखा हुआ था, तो अब हम इसे इसमें मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और साथ में इसमें डाल देंगे हम एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपने पसंद के अनुसार डालें, कम या ज़्यादा इसे आप कर सकते हैं। और साथ में मैंने इसमें डाला है बारीक कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया और साथ ही हम डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन। तो लहसुन अगर आप नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं, बट इस इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए यहाँ पे डालेंगे टू टीस्पून Corn flour, यानी कि कॉर्न स्टार्च, आप इसे कुछ भी कह सकते हैं। और साथ में मैंने इसमें डाला है स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे आप बाइंडिंग के लिए आप चाहें तो इसमें आप bread crumbs का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में मैंने इसमें डाल दिए हैं मिक्स्ड हर्ब्स, आप oregano का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही इसमें डाले हैं Chilli flakes. तो Chilli flakes भी आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। तो अब एक कटोरी में मैंने लिया है डेढ़ टेबलस्पून Corn flour और इसमें हम मिक्स कर लेंगे तीन से चार बड़ी चम्मच पानी और इससे एक हम स्मूथ slurry बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगती हो, हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे झटपट से सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे मैंने अपने दोनों हाथों को ग्रीज़ कर लिया है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये मिक्सचर बहुत स्टिकी है। तो आप बीच-बीच में आपको जब भी लगे आपके हाथों में ये मिक्सचर चिपक रहा है तो आप अच्छे से हाथों को ग्रीज़ कर लें। तो यहाँ पे अब हम मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब बारी आती है इन बॉल्स को चीज़ से स्टफ़ करने की। तो यहाँ पे मैंने फिर से हाथों को ग्रीज़ किया है और इस तरीके से हम बॉल्स को फ्लैटन करेंगे और इसके बीच में हम भरेंगे यहाँ पे Mozzarella cheese. आप चाहें तो यहाँ पे Processed cheese का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको जो भी चीज़ पसंद है इसमें आप फिलिंग के रूप में उसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास Mozzarella cheese थी तो मैं उसी का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अब हम अच्छे से इसे हर तरफ से सील कर देंगे और अच्छे से लॉक कर देंगे ताकि चीज़ मेल्ट होकर बाहर ना आए।
और हम फिर से इसे एक बार रोल कर देते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे cheese balls तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं bread crumbs. Bread crumbs की रेसिपी भी मेरे चैनल पर ऑलरेडी मौजूद है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो अब इस slurry को हम एक बार यूज़ करने से पहले इस तरीके से फिर से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम एक एक बॉल को इस slurry में डिप करेंगे कॉर्नफ्लावर वाले में और उसके बाद हम इसे कोट करेंगे bread crumbs से। तो आप, मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इसी तरीके से एक कटोरी में bread crumbs ले लें और इस तरीके से हिलाएं, इससे ये बिल्कुल भी मेसी नहीं होता है और अच्छे से bread crumbs उस पर कोट भी हो जाते हैं cheese balls पे। तो अब हम सारे cheese balls ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने cheese balls बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे फ्रिज में रखेंगे हाफ एन आवर के लिए। आप चाहें तो इसे फ्रीज़र सेक्शन में 15 मिनट्स के लिए भी रखकर तैयार कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने लिया है अप्पा पैन और इसमें मैं हर कैविटी में two to three drops of oil का इस्तेमाल करूँगी और इसे इस तरीके से हिलाऊंगी ताकि अच्छे से ऑयल हर तरफ से कोट हो जाए। आप चाहें तो ब्रश का भी इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये हमारा अप्पा पैन बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम सारे cheese balls को इसमें अरेंज कर देंगे। तो cheese balls मैंने यहाँ पे अरेंज कर दिए हैं। अब इसे हमें ढक कर धीमी आंच पर एक तरफ से हम पका लेंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन हटा कर देखते हैं। तो अब हम ऊपर से फिर से two to three drops of oil her ball पर स्प्रिंकल करेंगे ताकि जब हम इन्हें पलटें तो ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाएं। तो चलिए अब हम इन्हें पलटना शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस वक्त हमें ध्यान रखना है, हमें बहुत ही जेंटली ये काम करना है, वरना चीज़ निकल कर बाहर आ सकता है। ये बॉल्स इस वक्त बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, तो हमें बहुत ही पेशेंस के साथ ये काम करना है। तो आप देख सकते हैं ये एक तरफ से हल्के से गोल्डन ब्राउन होने शुरू हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें एक बार पलट देते हैं और इसी तरीके से हम इन्हें बीच-बीच में पलट कर हर तरफ से सेक लेंगे। तो अब हम इन्हें फिर से दूसरी तरफ से भी सेक लेते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं cheese balls कैसे दिख रहे हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ पीछे की तरफ से भी। तो देखिए आप ये कितने अच्छे से हर तरफ से अच्छे से सिक गए हैं। तो अगर आप चाहें तो इन्हें आप थोड़ा सा और सेक सकते हैं, पर मेरे ख्याल से ये cheese balls बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो हमारे गर्मा गर्म cheese balls तैयार हैं। आप इन्हें केचप के साथ, चटनी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बॉल तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए चीज़ कितने अच्छे से मेल्ट हुआ है।
तो ये बॉल्स बहुत ही डिली अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो इसकी पिक मेरे साथ इंस्टाग्राम पर ज़रूर शेयर कीजिएगा, मैं उसे रिपोस्ट करूँगी। और अगर आपको रेसिपी हेल्पफुल लगी हो, पसंद आई हो तो फिर प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और ऐसे ही ढेरों मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my channel.